दोस्तों yi take channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, यदि आप अपने फ़ोन में MX player use करते हो ना और वीडियो देखते हो ऑफलाइन या ऑनलाइन आप वीडियो देखते हो ना, तो आज मैं आपको MX player की चार ऐसी खुफिया Trick के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आप सबको नहीं पता होगा। और चारों Trick जो है ना, जो चौथा Trick है ना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट Trick है। यदि आप जान लेते हो ना तो MX player use करने का आप तरीका बदल दोगे। तो चलिए मैं आपको फटाफट बता देता हूँ, वीडियो में पूरा बने रहिएगा और लास्ट तक देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। शेयर वाले बटन पे क्लिक करके आप अपने फ्रेंड और दोस्तों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अब मैं बता देता हूं कि चार Trick कौन सी है। तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, ऐप को MX player को ओपन कर लेना है। उसके बाद आप देखोगे कि आपके बहुत सारा फोल्डर आपको नज़र आएगा, आपके फ़ोन का भी नज़र आएगा और जो आपके फ़ोन का फोल्डर नहीं है ना, जैसे ये यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा आपको फोल्डर नज़र आएगा जो आपका नहीं भी है, तो उसको आप कैसे हटा सकते हो। तो आपको सबसे पहले आपको थ्री डॉट में जाना है, ठीक है। थ्री डॉट में जाएंगे ना, आपको यहाँ पे दिख जाएगा व्यू मेनू का ऑप्शन, इसमें आप चले जाएंगे तो आपको यहाँ पे देख सकते हो ऑल फोल्डर सेलेक्ट है ना, यहाँ पे सिर्फ फोल्डर्स पे क्लिक कर देना है। फोल्डर्स पे क्लिक करके डन पे क्लिक कर दोगे ना, अब वो जो आलतू फालतू फोल्डर आ रहा था वो सारा हट गया। अब वही फोल्डर आएगा जो आपके फ़ोन में है, जो आपका फोल्डर है, सिर्फ वही दिखेगा और कोई भी फोल्डर नहीं दिखेगा। ये तो ये रहा पहला Trick. अब मैं आपको दूसरा Trick के बारे में बता देता हूँ। आप वीडियो में जाओगे ना, जैसे आप बच्चे को फ़ोन उन दोगे ना दोस्तों, तो आप जैसे MX player को यूज करोगे ना तो बहुत सारा अश्लील वीडियो वगैरह आपको ऊपर में ही देखने को मिल जाएगा। और आप बच्चे के हाथ में फ़ोन चला जाता है तो वो ये सब देख लेता है, तो अच्छी बात नहीं है। तो ये सबको आप कैसे हटा सकते हो, आपको थ्री डॉट में जाना है। थ्री डॉट में जाएंगे ना तो आपको नीचे में दिख जाएगा किड्स मोड, यहाँ पे दिख रहा है ना, तो इसको एनेबल करना है। एनेबल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो चार साल के बच्चे के हाथ में फ़ोन देना है, आपका बच्चा कितने साल का है उस हिसाब से आपको चूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे पाँच से सात साल चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा, आपको यहाँ पे एक पिन मांगेगा तो यहाँ पे आप पिन डाल दीजिएगा, ठीक है। पिन डालने के बाद अगर ये आपके पास कोई भी ईमेल आईडी है ना, तो आपको ईमेल आईडी पे क्लिक करिए, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हो जैसे आप क्लिक कर दोगे ईमेल आईडी डाल के तो सिर्फ और सिर्फ बच्चे का ही यहाँ पे वीडियो आएगा, उसके अलावा कुछ नहीं आएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ बच्चे का वीडियो आ रहा है ना, उसके अलावा कुछ नहीं। कभी भी अगर आपको हटाना पड़ेगा जी, उसके बाद यदि आप बच्चे के फ़ोन से आप हाथ अपने हाथ में फ़ोन ले लिए, उसके बाद यदि आपको इसको हटाना है तो कट का ऑप्शन दिखेगा, जो आपने पासवर्ड डाला है वो पासवर्ड डाल दीजिएगा ना, तो ऑटोमेटिक वो नॉर्मल मोड में चले जाएगा।
अब ये रहा दूसरा ट्रिक। अब मैं आपको तीसरा ट्रिक के बारे में बता देता हूँ। ये है आपको जैसे कोई भी वीडियो वगैरह देखते हो ना तो आपका डेटा बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होता है, ठीक है। तो आप अपने डेटा को बहुत ज़्यादा सेव कैसे कर सकते हो, अब मैं आपको सबसे पहले वो बता देता हूँ, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे चले जाना है, ठीक है। आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, इसमें चले जाइएगा। उसके बाद आपको नीचे चले जाइएगा, तो नीचे में आपको एक फोल्डर दिखेगा, यहाँ पे डेटा सेवर का फोल्डर दिख रहा है ना, इसको एनेबल कर देना। जैसे एनेबल कर देंगे ना, उसके बाद यदि आप कोई भी वीडियो को प्ले करोगे ना, उसके उसके ऊपर में आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे 50% जो आप यहाँ पे 100% खाएगा ना डेटा, उसके बाद आपका 50% हो जाएगा अगर इसको आप एनेबल कर देते हैं तो, ठीक है ना। उसके बाद आपका डेटा 50% होगा। ये रहा तीसरा ट्रिक MX player की चौथा और सबसे लास्ट ट्रिक जो काफ़ी धमाकेदार है। जैसे आप MX player में कुछ देखोगे या MX player को आप ओपन करोगे ना, तो बहुत सारा आपको बड़ा बड़ा ऐड देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरह से। या कोई भी आप वीडियो वगैरह देखोगे ना तो बहुत सारा ऐड आपको देखने को मिल जाता है। तो इसको आप कैसे बंद कर सकते हो, उसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा, जो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, तो वहीं से इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। ऐप को ओपन जैसे ही करिएगा, उसके बाद आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाइएगा ना तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा डीएनएस चार्ज, यहाँ पे तो उसका ओपन कर लेना है। ओपन जैसे ही करोगे ना तो आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, ठीक। तो यहाँ पे आपको दिखेगा एड गार्ड डीएनएस, यहाँ पे एड गार्ड स्लैश डीएनएस दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको स्टार जरूर कर देना है। सबसे पहले स्टार जैसे ही यहाँ पे कर देंगे ना, उस पर क्लिक करना है। आपको एक्टिवेट का ऑप्शन दिखेगा, सबसे पहले आपको एक्टिवेट पे क्लिक कर देना है, ठीक। तो जैसे एक्टिवेट पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा रेड कलर का, उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे ना, ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कनेक्टिंग होने लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टिंग हो रहा है ना, ये आपको वीपीएन दूसरा ही नेटवर्क कनेक्ट करके दे देगा, ठीक है। उसके बाद यदि आप MX player को यूज करोगे ना, देख सकते हो कि मैंने ओपन MX player को ओपन किया, एक भी ऐड आपको आलतू फालतू फोल्डर या कुछ देखने को मिल रहा है आपको यहाँ पे नहीं ना दिख रहा है आपको। आप यहाँ पे कोई भी मूवी वगैरह कुछ भी देखोगे ना तो एक भी ऐड आपको देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पे चलेगा ही नहीं ऐड। यहाँ पे एक देख सकते हो मैंने एक सीरियल चालू किया, आपको ऐड वगैरह दिख रहा है नहीं दिख रहा है ना, तो इस तरह से आप ऐड को बंद कर सकते हो और बिंदास उसके बाद MX player को यूज कर सकते हो। तो चारों सेटिंग मैंने बता दिया। I hope आपको कोई ना कोई सेटिंग पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। बाय।